रिश्ते में खुद की value kaise badhaye? इतनी value बढ़ाइए कि कोई आपको खोने से डरे। कौन से वो 5 तरीके, 5 काम हो सकते हैं, चलिए इस वीडियो में फटाफट देख लेते हैं। Hello friends, love tips YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। सबसे पहला काम सेल्फ एक्सेप्टेंस। लोग अपने आप को एक्सेप्ट नहीं कर पाते। अपने आप को समझे और अपनी खुद की वैल्यू को स्वीकार करें। आप क्या है वो समझे। आपको लगेगा कि सामने वाला आपको भाव नहीं दे रहा है, आपको सामने वाला कोई बात पे आपको पूछ नहीं रहा है, कोई डिसीजन लेने में आपको सहयोगी नहीं बना रहा है, तो आपको लगता है कि आपकी कोई वैल्यू नहीं है। नहीं, खुद की नज़रों में आपकी वैल्यू देखिए, अपनी कमजोरियों और ताकत को पहचानें कि कौन सी कमजोरी के कारण वो ऐसा कर रहे हैं, तो खुद को एक्सेप्ट करें। चीज़ों को जब आप एक्सेप्ट करते हैं तब ग्रोथ होने में, आगे बढ़ने में ज़्यादा आसानी होती है। इससे खुद को प्यार करना, सम्मान देना ज़्यादा आसान रहेगा। तो इससे आप खुद को और दूसरों को भी जज कर पाएंगे। तो पहला है सेल्फ एक्सेप्टेंस। दूसरा है कम्युनिकेशन स्किल्स। सही तरह से कम्युनिकेट करने की कला आपकी खुद की वैल्यू को बढ़ाती है। देखिए, कई बार आपको पता है सामने वाला कोई ना कोई अपने स्वार्थ के कारण, कोई ना कोई अपनी बात मनवाने के लिए हर बार आता है। कई बार आप फंस जाते हैं, लेकिन आपको इससे इरिटेट नहीं होना है। आपको भी उनकी तरह ही बात करनी है, जैसे को तैसा। वो अपनी बात मनवाना है तो आप भी कुछ ऐसा है रोना रोइए, या फिर आप भी कुछ ऐसी बात मनवाने की कोशिश करिए। तो ये कम्युनिकेशन स्किल है, जैसे को तैसा देना। तीसरा है बाउंड्रीज। खुद के लिए सीमाओं का निर्धारण करें, जाने कि कहाँ हाँ कहे कहाँ ना कहे, कुछ चीज़ें क्लियर करते हैं। देखिए, लोगों की कंप्लेन यही होती है कि हमारे आसपास 4 लोग हैं, एक है बहुत ही स्वार्थी है, दूसरा है बहुत ही गुस्सा करता है, तीसरा है जिन्हें कोई परवाह ही नहीं, चौथा है जो सब कुछ अपने हिसाब से चलाना चाहता है। देखिए, चारों से आप कैसे निपटेंगे? पहला आ जाता है अपने स्वार्थ के कारण बात मनवाना। तो यहाँ पे क्लियर रखिए कि ये चीज़ें मुझे करनी ही नहीं है। आप कुछ लालच में आके कर देते हैं तो आपको लालच उस वक्त रखना ही नहीं है। जैसे ही वो स्वार्थ अपना पूरा करना आता है तो कोई ना कोई लालच या डर दिखाएंगे, तो आप सीधा कह दीजिए नहीं, ये करना ही नहीं है, तो ये क्लियर हो जाता है। कोई गुस्से वाला आता है तो आपके लिए अच्छे के लिए बोल रहा है तो वहाँ पे ठीक है, कोई गलत तरीके से बोलता है तो सामने वैसा कर दीजिए। जिन्हें फ़र्क नहीं पड़ता उनके साथ तो आप वैसे ही रह सकते हैं। और चौथा, जो अपने हिसाब से ही सब कुछ चलाना चाहता है तो उनको कैसे हैंडल करेंगे? बस कुछ चीज़ें जो अच्छी लगती है उनके हिसाब से करते रहिए, अच्छी नहीं लगती तो वो चीज़ों में उतना ज़्यादा इंटरेस्ट मत लीजिए, सही समय की राह देखिए। तो इस तरह से अपनी बाउंड्रीज़ को समझे, क्लैरिटी बढ़ाए।
चौथा है सेल्फ केयर। अपनी देखभाल पर ध्यान दें, अपने बॉडी पे, मन पे, आत्मा के, अपनी आदतों पे। इसी तरह से वैल्यू बढ़ती है। जैसे कि आपके गुस्से की, आपकी खुशी की चाबी किसी के हाथ में नहीं होनी चाहिए, खुद के हाथ में होनी चाहिए। किसी ने कुछ कर दिया और आपको गुस्सा आ गया, नहीं। आप जितना ज़्यादा खुद को महत्व देंगे उतना ही ये सब कुछ कम रहेगा। एक्सरसाइज करें, व्यायाम करें, खुद को बढ़ाने के लिए, खुद की सेल्फ केयर के लिए कुछ भी करें, उसमें कॉम्प्रोमाइज़ मत करें। आखिरी और पांचवा है रिस्पेक्ट एंड एम्पैथी। दूसरे लोगों की रिस्पेक्ट करें, वो जैसे भी है उनके साथ एक रिस्पेक्ट से बात करें। कोशिश करें कि ज़्यादा उनके साथ रूड बिहेव आप ना करें, एक संवेदनशीलता बनाए रखें, इससे आपकी वैल्यू बढ़ेगी और आपको भी हेडेक कम रहेगा। तो ये कुछ 5 तरीके हैं जिससे आप रिश्ते में खुद की वैल्यू बढ़ा सकते हैं और हर कोई आपको खोने से डरेगा। पहला है सेल्फ एक्सेप्टेंस, दूसरा कम्युनिकेशन स्किल, तीसरा बाउंड्रीज, चौथा सेल्फ केयर, पांचवा respect and empathy. Comment box में बताइए कि आप कितने तरीके इसमें से आजमाते हैं। तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, फ्रेंड, वीडियो को देख रहे हैं सारे GABF Raja Majnu Laila जो भी हो, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। कोई भी सवाल या सुझाव कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलिए। Thank you दोस्तों। Know better, live better.